Welcome to our channel. आज हम देखने वाले हैं International Current Affairs, यानी कि July दो हज़ार बीस से लेकर December दो हज़ार बीस के बीच में जितने भी इंपॉर्टेंट International Current Affairs हैं उनको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। इसके साथ साथ प्रीवियस सिक्स मंथ यानी कि July दो हज़ार बीस से लेकर December दो हज़ार बीस के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs हो सकते थे उनको हमने यहाँ पे कवर अप किया है five hundred most important current affairs में। और अपकमिंग जो रेलवे का एग्जाम होने वाला है R R B N T P C, इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे सारे सेक्शन को ऑलरेडी कवर कर दिया गया है, जैसे इंपॉर्टेंट रैंकिंग हो गया अलग अलग इंडेक्सेस में, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हो गया, स्पोर्ट्स current affairs हो गया, अवार्ड्स एंड ऑनर्स हो गया, बुक्स एंड ऑथर्स हो गया, सबमिट्स हो गया, सारे कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और सेक्शन वाइज मिल जाएंगे। तो इस वीडियो को जरूर देख लेना, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जहाँ पर जाकर इस वीडियो को जरूर देख सकते हैं। और इसके साथ साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये अपकमिंग रेलवे एग्जाम्स के लिए। तो चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं International Current Affairs यहाँ पे हम देखेंगे। और यहाँ पे जितने भी International Current Affairs देखेंगे, यहाँ पे इंपॉर्टेंट सबमिट्स को नहीं लिया गया है इंटरनेशनली जो हुआ है, क्योंकि उसको सबमिट्स के सेक्शन में ऑलरेडी कवर कर दिया गया है। और इंपॉर्टेंट जो इलेक्शंस हुए थे, जैसे प्राइम मिनिस्टर अलग अलग कंट्री के चुने गए थे या प्रेसिडेंट चुने गए थे, उनको नहीं लिया गया है क्योंकि इस तरह के जो है क्वेश्चन इतना ज़्यादा कॉमन नहीं है और पूछा भी जाएगा तो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे आंसर नहीं दे पाएंगे, इसलिए जो है उनको नहीं लिया गया है। जैसे पूछ लिया जाएगा कि पपुआ न्यू गिनी का जो है नया प्राइम मिनिस्टर किन्हें इलेक्ट किया गया है, या पूछा जाएगा साइप्रस का किन्हें किया गया, तो ये बहुत डिफिकल्ट है, यहाँ पे आंसर देना पॉसिबल नहीं है। पूछा जाएगा कि साउथ अफ्रीका का अभी करंटली प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो कोई यहाँ पे आंसर इतना आसानी से नहीं दे सकता, तो ये जो है टफ है, तो इनको नहीं लिया गया है। इसके साथ साथ जितने भी स्पेशल जो International Current Affairs है उनको कवर अप किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Russia becomes first nation to complete clinical trials of corona virus vaccine. तो रसिया पहला नेशन बन चुका है जिन्होंने अपना क्लिनिकल ट्रायल्स जो है कंप्लीट कर दिया है ऑफ कोरोना वायरस वैक्सीन। तो ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, यहाँ पे रसिया पहला नेशन बना। India becomes a second largest source of foreign direct investment for U K. तो अगर हम यूके में देखें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में, तो इंडिया इसमें रैंक सेकंड में है, फर्स्ट में है यूनाइटेड स्टेट्स। और इंडिया का अगर हम यहाँ पे देखें तो यूके में इंडिया का एक सौ बीस से भी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं और इन्होंने पाँच हज़ार से भी ज़्यादा लोगों को यहाँ पे यूके में नौकरी दिया हुआ है। तो एफ डी आई में अगर हम देखें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में इंडिया का क्या रैंक है यूके में, ये है second. India and Israel inks agreement to collaborate in dealing with cyber threat. तो साइबर थ्रेट से डील करने के लिए इंडिया और इसराइल जो है इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है यहाँ पे। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है, साइबर थ्रेट्स के जो है इससे डील करने के लिए इंडिया ने किन के साथ जो है एग्रीमेंट रिसेंटली साइन किया, तो ये जो है इसराइल के लिए, ये इसराइल के साथ जो है इन्होंने यहाँ पे एग्रीमेंट साइन किया है। United Nation designates Pakistan Taliban chief Noor Wali Masood as global terrorist. तो यूनाइटेड नेशन जो है इन्होंने जो है पाकिस्तान तालिबान चीफ नूर वाली मसूद जो है इन्हें ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया है। Russia announces to take first tourist on space walk in twenty twenty three. तो रसिया इन्होंने अगेन यहाँ पे अनाउंस किया है कि फर्स्ट टूरिस्ट जो है स्पेस टूरिस्ट ये करने वाले हैं, जहाँ पे टूरिस्ट वॉक भी होगा, टूरिस्ट जो है ये स्पेस वॉक भी करेंगे by two thousand twenty two.
Bangladesh to construct monument for martyred Indian soldier in nineteen seventy one war. तो यहाँ पे बांग्लादेश जो है ये मॉन्यूमेंट बनाने वाला है फॉर मार्टर्ड इंडियन सोल्जर जिन्होंने नाइनटीन सेवेंटी वन के वार में लड़ाई लड़ा था। Turkey discover biggest ever natural gas reserve in Black Sea. तो यहाँ पे टर्की ने डिस्कवर किया है biggest ever natural gas reserve जो है ये कहाँ पे प्रेजेंट है, ये ब्लैक सी में प्रेजेंट है और ये टर्की के द्वारा डिस्कवर किया गया है। सी का नाम पूछा जा सकता है कौन से सी में जो है टर्की ने डिस्कवर किया है biggest ever natural gas reserve, तो ये ब्लैक सी में इन्होंने डिस्कवर किया है। Jeff Bezos become the first person to hit net worth of two hundred billion dollars. तो जेफ बेजोस जो है he is the founder of Amazon and currently is the C E O of Amazon. तो इन्होंने जो है ये फर्स्ट पर्सन बने जिन्होंने अपना नेटवर्थ जो है टू हंड्रेड बिलियन डॉलर बनाया था। तो ये बेसिकली स्टॉक्स के ऊपर डिपेंड करता है, अगर स्टॉक्स ऊपर जाते हैं तो ये जो है हो सकता है जो इलान मस्क के साथ हाल ही में हुआ था, सेकंड रिचेस्ट पर्सन ये बने क्योंकि जो टेस्ला का स्टॉक्स था ये सडनली जो है पिक पे गया था। तो जो स्टॉक मार्केट समझते हैं वो समझ सकते हैं ये बात। तो पहले जेफ बेजोस पहले पर्सन बने जिन्होंने अपना net worth two hundred billion dollar को टच किया था। India and Pakistan re elected to N S C R. तो चाइना और पाकिस्तान को यहाँ पे री इलेक्ट कर लिया गया है again. Russia has become the first country to register corona virus vaccine Sputnik five. तो स्पुटनिक फाइव जो है ये पहला कोरोना वायरस वैक्सीन बना जो कि रजिस्टर्ड किया गया बाय रसिया। तो रसिया अगर पूछा जाएगा first country to register corona virus vaccine Russia नाम पूछा जाएगा तो स्पुटनिक फाइव जो है इसका नाम था। U A E become first Gulf nation to produce nuclear energy. तो न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस करने वाला पहला गल्फ नेशन बना यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो यहाँ पे जो है ये न्यूक्लियर एनर्जी से क्या करेंगे, ये बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जनरेट करने वाले हैं। तो World Bank stop publication of ease of doing business report. तो हर साल जो है वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता था, लेकिन अब से जो है इन्होंने स्टॉप कर दिया है। एज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है ये रिपोर्ट अब पब्लिश नहीं किया जाएगा बाय वर्ल्ड बैंक। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये बन सकता है क्योंकि एज ऑफ डूइंग बिजनेस में रैंक कितना है इंडिया का, ये बहुत बार सवाल पहले भी एग्जाम में बना है, खासकर रेलवे के एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, तो ध्यान रखना ये बात। Japan aims to reach net zero emission by twenty fifty. तो यहाँ पे जीरो इमिशन यानी कि कार्बन इमिशन का बात यहाँ पे किया जा रहा है। तो जापान यहाँ पे टारगेट किया है कि जो है जीरो इमिशन ये टारगेट कर रहे हैं कि कोई भी कार्बन इमिशन नहीं होगा by twenty fifty. Amnesty International halts India operation. तो एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, ये बेसिकली ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है, हेडक्वार्टर इसका यूनाइटेड किंगडम में है। तो इन्होंने जो है अपना ऑपरेशन को यहाँ पे रोक दिया है, इंडियन ऑपरेशन को इन्होंने रोक दिया है और यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी इनका जितना भी बैंक अकाउंट है सबको फ्रीज कर दिया है। W H O declare Africa polio free. तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डिक्लेयर किया है कि अफ्रीका जो है अफ्रीकन कंटिनेंट ये पोलियो फ्री हो चुका है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, हाल ही में जो है डब्ल्यू एच ओ ने कौन से कंटिनेंट को डिक्लेयर किया है कि ये पोलियो फ्री हो चुका है, तो अफ्रीकन कंटिनेंट को डिक्लेयर किया है वाइल्ड पोलियो से जो है ये मुक्त हो चुका है।
New Zealand declare climate emergency pledge to become carbon neutral by twenty twenty five. तो न्यूजीलैंड जो है ये पहला कंट्री बना जिन्होंने डिक्लेयर किया क्लाइमेट इमरजेंसी और इन्होंने एक प्लेज भी लिया है कि कार्बन न्यूट्रल, ये जो है कार्बन न्यूट्रल कंट्री बन जाएगा by twenty twenty five. China activates artificial sun a nuclear fusion reactor called H L two M, ये नाम याद रखना H L two M tokamak reactor. तो यहाँ पे जो इनका न्यूक्लियर रिएक्टर का जो नाम है यह है आर्टिफिशियल सन, ये सबसे पहले आपको याद रखना है। ये चाइना को बिलोंग करता है। रिएक्टर का जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर है इसका नाम है H L two M tokamak reactor, इसका पूरा नाम है। तो ये बिल्कुल ध्यान रखना, आर्टिफिशियल नाम, आर्टिफिशियल सन इसलिए नाम दिया गया है क्योंकि ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर है बहुत ज़्यादा हीट और एनर्जी प्रोड्यूस करता है। Morocco become the fourth country in this year to normalise relation with Israel after United Arab Emirates, Bahrain and Sudan. तो ये बिल्कुल याद रखना, ये जो चार कंट्रीज हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट, बहरान और सूडान और साथ में मोरक्को, इन्होंने जो है इसराइल के साथ जो है अपना रिलेशन को अब नॉर्मलाइज कर दिया। तो इस साल इन्होंने नॉर्मलाइज किया। तो ऑप्शन बिल्कुल ध्यान से यहाँ पे देखना, इन चार कंट्री का नाम बिल्कुल ध्यान से याद रखना। स्वाधीनता सड़क between India and Bangladesh to be opened on twenty six March twenty twenty one. तो यहाँ पे स्वाधीनता सड़क जो है ये जो है ये बनने बन चुका है, रेडी हो चुका है और इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो है जो ट्रेड होने वाला है, तो इसके लिए जो है इन्होंने स्वाधीनता सड़क यहाँ पे बनाया है और ये खुल जाएगा छब्बीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। तो ये बिल्कुल याद रखना कौन से दो कंट्री के बीच में है ये पूछा जा सकता है। ऑप्शन आपको मिलेगा भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान। तो यहाँ पे ध्यान रखना इसका सही जवाब होगा Bangladesh. India and Bhutan launch RuPay card phase two in Bhutan. तो अगेन रुपे कार्ड जो है ये तो इंडिया में है, फेज टू जो है लॉन्च किया गया है भूटान में और भूटान के लिए लॉन्च किया गया। तो कौन से कंट्री में, अगेन वही ऑप्शन आपको मिलेगा, इंडिया के जो नेबरिंग कंट्रीज है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ये सारे। तो ये बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है कि ये जो है भूटान में लॉन्च किया गया है। Joe Biden has beaten incumbent Donald Trump to be chosen as next president elect of United States. तो यहाँ पे ऑब्वियसली आपको पता है कि जो बाइडन जो है ये नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनने वाले हैं of United States, vice president जो बनने वाले हैं ये कमला हैरिस यहाँ पे बनने वाली है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है यूनाइटेड स्टेट्स, इसीलिए इनका कवर अप किया गया है। वैसे बहुत सारे कंट्रीज में ऑलमोस्ट फोर्टी से फिफ्टी कंट्रीज में ऑलमोस्ट इलेक्शन हुए, नए प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट चुने गए, लेकिन उनको कवर अप इसलिए नहीं किया गया है क्योंकि उनको याद रखना पॉसिबल नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक यूरोपियन नेशन जैसे पोलैंड में इलेक्शन होता है तो वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर कौन है ये नहीं पूछा जाएगा, पूछा भी जाएगा तो बहुत टफ हो जाएगा। और फोर्टी टू फिफ्टी जो नए इलेक्शंस हुए हैं उनको अगर डिस्कस करने जाएं तो बहुत लंबा है और इतना सारी चीज़ आप याद नहीं रख पाएंगे। ऑलरेडी current affairs अगर पढ़ेंगे देखेंगे, इससे पहले जो हमने वीडियो रिकमेंड किया है खास करके ये वाला वीडियो, अगर इसी को पढ़ते हैं तो ये इतना वास्ट है कि आपको इतना चीज़ भी याद रखना जो है मुश्किल हो सकता है। इसीलिए जो हमने उनको कवर अप नहीं किया है क्योंकि वो जो है टफ आपके लिए आगे चल के हो सकते हैं, इसीलिए नहीं किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक बात यहाँ पे और याद आ रहा है, जो इंपॉर्टेंट Satellite लॉन्च किए गए हैं अलग अलग कंट्रीज के द्वारा, उस पर भी हमने वीडियो बना दिया है, उसको भी जरूर देख लेना। दो हज़ार बीस में जितने इंपॉर्टेंट Satellite लॉन्च किए गए हैं, क्योंकि सैटेलाइट से क्वेश्चन बनता है, उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर दे दिया जाएगा।
First coal based power plant of Arab Gulf country is being developed in Sheikh Shuaiba Dubai United Arab Emirates. तो वही जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट जो डेवलप कर रहे हैं वही कोल बेस्ड पावर प्लांट जो है ये होने वाला है, जिससे ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे। China becomes the second nation to plant its flag on moon after United States. तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाइना जो है ये दूसरा जो है देश बन चुका है जिन्होंने अपना फ्लैग जो है फहराया है। कहाँ पे फ्लैग जो है इन्होंने प्लांट किया है basically on moon after United States. Bangladesh has started to relocate thousand of Rohingya refugee to Bhasan Char island. तो यहाँ पे बांग्लादेश जो है रिलोकेट कर रहा है रोहिंग्या जो रिफ्यूजीज हैं इन्हें भसनचार आइलैंड को जो है रिलोकेट कर रहे हैं। ये कहाँ से आए थे अगर पूछा जा सकता है ये सवाल, रोहिंग्या जो रिफ्यूजीज थे ये बेसिकली म्यांमार से आए हुए थे और यहाँ पे ये रिफ्यूजी के तौर पे आए हुए थे, तो इनको जो है बांग्लादेश अब रिलोकेट कर रहा है भसनचार आइलैंड में। U K has become the first country to approve the use of Pfizer COVID nineteen vaccine. तो यू के जो है यूनाइटेड किंगडम पहला ये कंट्री बन चुका है to approve the use of Pfizer COVID nineteen vaccine. और इसी तरह मॉडर्ना जो है और एक वैक्सीन है, कंपनी है, जिसे यू एस पहला जो है कंट्री बन चुका है to approve Moderna COVID nineteen vaccine. ये भी साथ में आप याद रख सकते हैं। तो जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs इंटरनेशनल खास करके current affairs हो सकते थे उनको यहाँ पे कवर अप हमने किया। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जो भी इंपॉर्टेंट current affairs है इंटरनेशनल उनको उस जगह में ही कवर अप कर दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा जो है आपको कम current affairs देखने मिले और कोविड नाइन्टीन की वजह से भी current affairs जो है यहाँ पे रिड्यूस हुए हैं। इसके साथ साथ इस वीडियो को भी जरूर देख लेना, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और हो सके तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर कर देना। All the best, thank you.